Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपनी स्किन का कलर फेयर कैसे कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में वो बताऊंगी। तो एक बार आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मैं आपको गारंटी दिलवाती हूँ, आपने पहले अटैम्प्ट में इसको ट्राई किया ना तो आपको इतने अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे कि आप खुद भी शॉक हो जाओगे। बहुत ही अच्छी रिजल्ट देखती है, दिखाती है ये क्रीम। साथ साथ में आप इस क्रीम को रा-, आराम से बना के भी रख सकते हो। ये मैं रेमेडी भी बोल रही हूँ और क्रीम भी बोल रही हूँ, क्योंकि, क्योंकि क्रीम ऐसी चीज़ होती है जो आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा ईजी वे में आपकी फेयर करती है। तो ये वही काम करेगी ये रेमेडी। तो आप इसको क्रीम भी बोल सकते हो और रेमेडी भी बोल सकते हो। तो बहुत ही आसान तरीके से हाथ पैरों पे भी इसको ट्राई कर सकते हो, चेहरे पे भी ट्राई कर सकते हो। आप इसको कोई भी बॉडी पार्ट में ट्राई करोगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। मतलब हाथ पैरों या गर्दन आपकी काली है तो वहाँ पे भी, अंडर आर्म्स भी अगर ब्लैक है तो आप वहाँ पे भी इसको ट्राई कर सकते हो। तो सबसे पहले मैंने चावल ले लिए हैं। चावल आपको पता है कि बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी स्किन को फेयर करने में मदद करते हैं। साथ साथ में चावल अगर आपने सही तरीके से यूज़ कर लिया ना तो बहुत ही आसान तरीके से आपकी स्किन को, जैसे कोरियन और जापानीज़ की स्किन होती है ना, उसी तरीके से स्किन टोन आपकी ला देंगे, ग्लासी स्किन बनाएंगे कोरियन स्टाइल। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले इस तरीके से आपको चावल ले लेना है। चावल मैं आपको बता देती हूँ, कोई भी आप ब्रांड का ले सकते हो। ये ज़रूरी नहीं है कि जो मैं ले रही हूँ वही आपको लेना है। कोई भी आप सस्ता भी ले सकते हो, महंगा भी ले सकते हो। मैं तो आपको प्रेफर करूँगी सस्ता चावल लोगे तो आपका खर्चा भी कम होगा, तो आप सस्ता ही ले सकते हो। चावल इतना नहीं लेना आपको, दो चार किलो नहीं लेना है, थोड़ा सा आपको चावल लेना है। उसको आपको एक रात के लिए भिगो देना है। इस चीज़ का ध्यान रखना है, चावलों को आपको धुलना है और उसके बाद इस तरीके से एक कटोरा, थोड़ा बड़ा कटोरा लेकर आपको पानी में भिगो देना है। तो मैंने ओवरनाइट के लिए चावलों को भिगो दिया था। चावल मैंने आपको दिखा दिए हैं, नॉर्मल ब्रांड वाले लिए हैं, ऐसा कोई नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा महंगे चावल लेने हो। तो इस तरीके से चावल आपको सबसे पहले ले लेने हैं, उसको भिगो देना है ओवरनाइट के लिए। और फिर ये जो भिगे हुए चावल है ना, उसको आपको पकाना है। इस तरीके से आपको नॉन स्टिक कढ़ाई लेनी है ना, कढ़ाई आपको ऐसी लेनी है जिससे आपके चावल जले नहीं, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो पानी को भी पूरे को डालेंगे और फिर इस तरीके से चावलों को भी आपको डाल देना है। पानी मैंने थोड़ा सा और भिगा हुआ लिया था चावलों का, तो उस पानी, एक्स्ट्रा पानी को तो मैंने निकाल दिया था और कटोरे वाले पानी को ही मैंने लिया है। तो अभी तो इसी को पका लेंगे। और चावलों को आपको इतना पकाना है कि ये बिल्कुल ऐसी तरीके से जैसे आप चावल पक-, बनाते हो ना, उस तरीके से बन जाए, उसी तरीके से आपको पकाना है। चावल की क्वांटिटी आपको बिल्कुल हाफ से भी कम रखनी है और पानी की क्वांटिटी आपको बढ़ा कर लेनी है। जो चावल का पानी है ना, वो एक और चीज़ फ़ायदा करता है। अगर आप चावल के पानी से डेली अपना फेस वॉश करते हो तो आपको पिंपल्स की, एक्ने की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी, पिगमेंटेशन भी बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। तो ये भी बहुत ही फ़ायदा करता है। साथ साथ में ये रेमेडी आप जब ट्राई कर रहे हो वो तो आपको फेयर बनाएगी। ये कोई कोई रेमेडी ऐसी होती हैं जो आपकी स्किन को फेयर भी करती है, साथ साथ में आपकी स्किन पे जितने भी रिंकल्स होते हैं ना उसको रिमूव करवाती है। तो इस तरीके से ना आपको अच्छी तरीके से इसको पका तो लेना ही है। और अब मैंने इसमें थोड़ी सी चीनी डाली है। जो चीनी होती है ना, जिसमें आप चाय में डालते हो, खीर में डालते हो, वही वाली मैंने चीनी ली है, वही चीनी आपको लेनी है। ऐसा मैंने इसमें कोई रेमेडी में इस चीज़, ऐसी चीज़ का यूज़ किया ही नहीं है जो आपके पास आसानी से अवेलेबल नहीं हो। सभी चीज़ें ऐसी होंगी जो आपके पास आसानी तरीके से मिल जाएँ। तो इस तरीके से आप देख सकते हो ये चावल ना पक चुके थे अच्छी तरीके से। जो पानी था ना वो बिल्कुल इस तरीके से अंदर जा चुका है, चावलों ने सोख लिया है। तो अभी मैंने थोड़ा सा, मैंने आपको बताया था ना पहले वीडियो में कि मैंने थोड़ा पानी रखा हुआ था पहले भी चावल वाला पानी, तो वही वाला ले लेना है, छान कर लिया है मैंने पानी को।
तो गैस का फ्लेम तो मैंने कम कर ही दिया था क्योंकि ये चावल नीचे से जल जाते हैं, इसीलिए ना अब फिर से दोबारा इसको मिक्स करेंगे और फिर इसको उकाल उकाल कर पका लेना है। चावल बिल्कुल ऐसे गल जाने चाहिए बिल्कुल। आप जो खाते हो ना चावल नॉर्मली हम बिल्कुल 95% कुक करते हैं उसको, फुल 100% नहीं करते क्योंकि वो बिल्कुल ज़्यादा मैशी मैशी हो जाते हैं। बट आपको इसको बिल्कुल मैश, जैसे मैशी चावल होते हैं ना उस तरीके से आपको लेना है कि इसको हाथ लगाते ही बिल्कुल ये मैश हो जाए, उस तरीके से आपको चावल लेने हैं। तो इसको मेरे को 7 से 8 मिनट पकाते हुए हो चुके थे। तो ये बिल्कुल मैश इस तरीके से कर रही हूँ मैं, आसान तरीके से हो रहे हैं मैशर के हेल्प से। तो आपको इस तरीके से चावलों की क्वान्टिटी कर लेनी है। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो चावल बिल्कुल आसानी से मैश हो रहे हैं। बट आपको ये नहीं है कि इस तरीके से स्पैचुला से ही मैश करने हैं, नहीं, आपको इसको मिक्सी में एक बार पीसना पड़ेगा ही। मिक्सी में पीसना ज़रूरी है, मैं आपको अभी बता देती हूँ। तो इस तरीके से ना आपको अच्छी तरीके से ना चावलों को थोड़ा सा मैश कर लेना है। तो चावलों को मैंने थोड़ा मैश कर लिया है। तो इस तरीके से ना आपको चावलों को थोड़ा-थोड़ा मैश कर लेना है। तो मैंने ना मैश कर लिया है। तो अब इसमें डालेंगे हम कच्चा दूध। वीडियो में मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा बोलना पड़ रहा है क्योंकि आपको सभी चीज़ें समझाने भी ज़रूरी हो, और तब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम होना तो मैं आपके लिए पहले उसके लिए सॉरी चाहूँगी, माफ़ी चाहूँगी। तो इस तरीके से ना दूध को आपको डाल देना। और अब आप सोच रहे हो कि कच्चा दूध ही क्यों, तो मैं आपको बता देती हूँ कच्चा दूध ना स्किन को फेयर करने में बहुत ही अच्छा मदद करता है, साथ साथ में आपकी स्किन को ग्लासी भी बनाता है। और ये रेमेडी तो आप स्टोर करके भी रख सकते हो। सबसे अच्छी बात इस रेमेडी की यही है कि इसको आप 5 से 7 दिन के लिए यूज़ कर सकते हो। और इसको अगर आपने यूज़ कर लिया ना तो आप मेरे को एक बार ज़रूर कमेंट्स में thanks बोलने ज़रूर आओगे, क्योंकि इसको मैंने खुद को ट्राई किया है, मैंने पर्सनली इसका एक्सपीरियंस मैं आपको दे रही हूँ। इतना अच्छा रिजल्ट होता है ना इसका। और ये जैपनीज़ सीक्रेट रेमेडी भी है, तो मैंने आपके लिए स्पेशली इस रेमेडी को बनाया क्योंकि सभी लोगों को दिक्कत होती है। अभी शादी वादी भी आ रही है, शादियों का सीज़न आ रहा है, तो आप ना इसको गर्मियों में ट्राई कर सकते हो। गर्मी सर्दी कोई भी मौसम में ट्राई करो, रिजल्ट आपको 100% ये अच्छे ही देगी और बहुत ही अच्छी तरीके से फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट दिखाएगी ये। तो अब ना जो मैंने एक कटोरी दूध लिया था ना, वो थोड़ा-थोड़ा दूध डाला है मैंने, क्योंकि एक साथ आप डाल देते ना तो ये बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा पतला हो जाता है बैटर, तो इसीलिए ना मैंने थोड़ा-थोड़ा दूध डाल दिया था और ये बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। तो अब आपको जार में भी इसको पीस लेना है। अब जार में कैसे पीसना है, जैसे आप बिल्कुल जूस पीसते हो ना उसी तरीके से आपको बिल्कुल बारीक बारीक पीस लेना, जितना बारीक हो सके उतना आपको पीसना है। तो अब ये नहीं है कि आपको सीधा आपने कटोरे में डाल दिया, आपको इसको छान कर लेना है। छान कर लेना है मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि आप जो भी क्रीम लगाते हो ना वो बिल्कुल अच्छी तरीके से पिसी हुई आती है ना, मैश्ड हुई आती है ना, ये तो नहीं है कि उसमें दाने दाने आ जाए। तो इसी तरीके से आपको चावलों के दाने नहीं रखने हैं एक भी, आपको अच्छी तरीके से पीस कर छान कर लेना है क्रीम को। तो बिल्कुल बाज़ार जैसे क्रीम का ये टोन देगी, टेक्सचर देगी। और इसमें अगर आप विटामिन ई की कैप्सूल डालोगे, मैंने तो अभी स्किप किया है फ़िलहाल, अगर पर आप डालोगे ना तो ये और भी अच्छा आपको जितनी भी जिन लोगों की पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, एक्ने की प्रॉब्लम है, वो बहुत ही अच्छी तरीके से स्पीड से फास्ट रिकवरी होगी। तो मैंने ना अच्छी तरीके से इस तरीके से पीस लिया और जो एक्स्ट्रा था कचरा उसको मैंने साइड में कर लिया। उसको आप क्या कर सकते हो, दोबारा एक बार उकाल कर उसको पीस सकते हो दोबारा, थोड़ा सा पानी में उकलवा कर, चावल के ही पानी में। बट मैंने ना इसी तरीके से यही रखा है। तो अब इसमें ना आपको डाल देना है नारियल का तेल, तो नारियल का तेल अब क्यों डालना है मैं आपको बताती हूँ। नारियल का तेल क्योंकि अभी गर्मियाँ चल रही हैं तो सभी की स्किन ड्राई होती है और आपको ना कुछ, आप जो भी चीज़ आप नहा कर आते होगे ना तो आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाती होगी, डल हो जाती होगी। जब तक आप कोई क्रीम नहीं लगाते होगे ना बहुत ही ज़्यादा रूखी होती होगी, तो वही प्रॉब्लम को ये बिल्कुल ख़त्म कर देगी नारियल का तेल आप लोगे तो। और स्किन को वाइट भी करता है नारियल का तेल, तो आपको नारियल का तेल भी इस तरीके से डाल देना है इसमें और इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। इसको अगर आप हाथ पैरों पे लगाओगे तो वहाँ का पिगमेंटेशन दूर करेगी। अगर आपकी सनस्ट्रोक की वजह से स्किन ब्लैक हो रही है तो उसको तो फर्स्ट टाइम नहीं परमानेंटली बिल्कुल रिमूव कर देगी और साथ साथ में ये आपकी स्किन को वाइट भी बनाएगी। मैं आपको गारंटी ये दिलवाती हूँ, अगर आपने सही तरीके से इसका यूज़ कर लिया ना तो आप सही में अपने कलर से, आप अगर डार्क कलर के हो तो आपका कलर लाइट हो जाएगा, अगर लाइट कलर वाले हो तो आपका कलर वाइट भी होगा पक्का, अगर आपने इसको यूज़ किया तो रेगुलरली। हफ्ते में मैं आपको बता देती हूँ, इसको आपको 3 बार ट्राई करना है। आप इसको सोने से पहले ट्राई कर सकते हो, स्किन केयर नाइट वाले स्किन केयर रूटीन में आप इसको अप्लाई कर सकते हो, या आप इसको नहाने से पहले भी ट्राई कर सकते हो। 20 से 25 मिनट तक आपको इसको स्किन पे रखना है और फिर आपको वॉश कर लेना है ठंडे पानी से। तो अभी तो मैंने ये नहीं है कि आपको नॉर्मली जैसे भी आपकी स्किन आपने लगा लिया, आपको सबसे पहले हाथों को धुलना है, साफ धुलना है और उसके बाद थोड़ा सा सुखाकर कपड़े से फिर आपको इस तरीके से ये जो आप देख सकते हो क्रीम जो आपने बनाई है ना उसको अप्लाई कर लेना है। और इतने अच्छे रिजल्ट दिखाती है ना कि आप खुद भी एक बार तो इसको देखकर शौक हो जाओगे, हैरान हो जाओगे। बहुत ही अच्छी इसकी ये रेमेडी के रिजल्ट बनते हैं। तो अभी तो मैंने कटोरी में बनाई थी क्योंकि ये तो एक बार में ही ख़त्म हो जाएगी, 3-4 लोग हम लोग लगाने वाले हैं तो ये तो ख़त्म हो जाने वाली है। बट अगर आपको ज़्यादा बनानी है तो आप ज़्यादा भी स्टोर करके रख सकते हो। मैंने जैसा आपको बताया 1 से 1.5 हफ्ते तक ख़त्म, बिल्कुल भी ख़त्म भी नहीं होगी और ख़राब भी नहीं होगी अगर आप ज़्यादा क्वान्टिटी में बनाओगे तो। तो मैंने अच्छे तरीके से पहले तो इसका लगा लिया है पैक, आप ये देख सकते हो। पैक लगाने के बाद आपको ना मसाज करनी है हाथों की हेल्प से। आप चाहो तो इस टाइम आलू यूज़ कर सकते हो क्योंकि आलू में स्टार्च होते हैं और स्टार्च स्किन को फेयर करने में मदद करते हैं। बट अगर आपके पास आलू की प्रॉब्लम है, आलू नहीं है या आलू आपको यूज़ नहीं करना है तो आप हाथों से मसाज कर सकते हो। और मैं आपको दोबारा बोल रही हूँ, कोई भी वीडियो में अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछ सकते हो और आपको कुछ भी गलत लगे तो मैं आपसे पहले ही माफ़ी चाहूँगी। तो इस तरीके से आपको मसाज कर लेनी है और फिर 15 से 20 मिनट बाद हाथों को वॉश कर लेना है। तो ये मैंने हाथों को वॉश कर लिया, आप देख सकते हो स्किन कितनी ब्राइट लग रही है और फर्स्ट अटैम्प्ट में आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर आपकी डार्क स्किन भी है तो। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।